Arham Academy में आपका स्वागत है। आज बात विद्यालय सहायकों और परिचारियों की बहाली के संबंध में। दैनिक समाचार पत्र आज में प्रकाशित समाचार के मुताबिक जल्द ही विद्यालय सहायक और विद्यालय परिचारी की बहाली होने जा रही है। पिछले साल तेईस सौ एक पदों का सृजन किया गया था, जिसमें ग्यारह सौ बहत्तर पद विद्यालय सहायक के और ग्यारह सौ उनतीस पद विद्यालय परिचारी के थे। पचास प्रतिशत पद अनुकंपा के आधार पर भरे जाएंगे। एक जुलाई दो हज़ार छह के बाद नियोजन इकाइयों के सेवा काल में मृत शिक्षक कर्मियों के आश्रितों की अनुकंपा पर बहाली होगी। नियोजित कर्मियों के आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर बहाली की बात तो नियमावली में थी, लेकिन पद सृजित नहीं थे, इसलिए पद का सृजन किया गया। सेवा काल में मृत शिक्षक कर्मी जिस नियोजन इकाई में कार्यरत होंगे उसी नियोजन इकाई में उनके आश्रित का नियोजन होगा। इसके लिए सेवा काल में मृत शिक्षक कर्मी के आश्रित द्वारा अनुकंपा बहाली के लिए आवेदन किए जाने का प्रावधान किया है। राजकीयकृत एवं प्रोजेक्ट कन्या माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालयों में स्वीकृत शिक्षकेतर कर्मियों जैसे लिपिक के ग्यारह सौ बहत्तर रिक्त पदों एवं चतुर्थ वर्गीय कर्मियों के ग्यारह सौ उनतीस रिक्त पदों को प्रत्यर्पित करते हुए, मतलब नियोजन इकाई को दे दिया गया। सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये मासिक नियत वेतन पर विद्यालय सहायक के ग्यारह सौ बहत्तर पद एवं पंद्रह हज़ार दो सौ के मासिक नियत वेतन पर विद्यालय परिचारी के ग्यारह सौ उनतीस पद पिछले साल सृजित किए गए थे। क्योंकि विद्यालय सहायक एवं विद्यालय परिचारी के पद नौ सृजित हैं, इसलिए इन पदों के लिए सीधी नियुक्ति से संबंधित आदर्श रोस्टर बिंदु एक से प्रारंभ होना है। विद्यालय सहायक एवं विद्यालय परिचारी के पद के लिए रोस्टर पंजी अलग अलग संधारित किया जाना है। विद्यालय सहायक एवं विद्यालय परिचारी की नियुक्ति जिला स्तर पर आरक्षण रोस्टर के अनुसार किया जाना है। विद्यालय सहायक एवं विद्यालय परिचारी के पद का आरक्षण समाशोधन से संबंधित कार्य क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक द्वारा किया जाएगा, यानी आरक्षण रोस्टर जो होगा उसको आरडीडीए के स्तर पे क्लियर किया जाएगा। विद्यालय सहायक एवं विद्यालय परिचारी के स्वीकृत पद के सापेक्ष आरक्षण समाशोधन कराने के उपरांत अधिकतम पचास प्रतिशत पद पर अनुकंपा के आधार पर नियोजन आरक्षण बिंदु को ध्यान में रखकर किया जाना है। अनुकंपा के आधार पर नियोजन में आरक्षण प्रावधान नहीं माने जाने का प्रावधान है। अनुकंपा के आधार पर नियोजन के लिए संगत नियमावली दो हज़ार बीस में निर्धारित प्रक्रिया का अनुसरण विद्यालय सहायक एवं विद्यालय परिचारी के पद पर अनुकंपा के आधार पर नियोजन में किया जाना है। जिला स्तर पर अनुकंपा नियुक्ति हेतु प्राप्त अभ्यावेदन की संख्या उपलब्ध रिक्त पद से अधिक होने की स्थिति में संबंधित शिक्षक शिक्षकेतर कर्मी के सेवा काल में मृत्यु की तिथि के अवरोही क्रम यानी घटने घटते क्रम में किया जाएगा, यानी जिस कर्मी की पहले मृत्यु हुई होगी उसके आश्रित को पहले नियोजित किया जाएगा और उसके बाद दूसरे को किया जाएगा। यहाँ मैं बता दूं कि ये बहाली जो आएगी ये राज्य स्तर पे नहीं आएगी, बल्कि जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में जो अनुकंपा वाले लोग आवेदन देंगे उसी के आधार पे जिला शिक्षा पदाधिकारी जिले के लिए आवंटित पदों के हिसाब से रिक्ति का समेकित विवरणी तैयार करेंगे और उसे विभिन्न नियोजन इकाइयों को उपलब्ध कराएंगे और नियोजन इकाइयाँ इसके लिए अधिसूचना जारी करेंगी और आवेदन आमंत्रित करेंगी और उसके बाद विद्यालय सहायक और विद्यालय परिचारी के पद पे बहाली की प्रक्रिया शुरू होगी। ये एक अच्छी खबर है, ख़ासतौर से उनके लिए जो अब इस दुनिया में नहीं रहे और उनके आश्रित अभी तक दर दर भटक रहे हैं, तो उनको एक जीने का सहारा मिल जाएगा और विद्यालयों के कामकाज को सुचारू संचालन में भी सहयोग मिलेगा। ये एक खबर आज के लिए अच्छी है। मैं समझता हूँ कि आपको भी अच्छा लगेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।